Guys welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ pumpkin puree यानी कद्दू की puree की रेसिपी। मैंने कुछ oatmeal और स्मूदीज़ में इसका यूज़ किया था तो लोगों ने मुझसे रिक्वेस्ट किया है कि मैं ये pumpkin की puree की रेसिपी शेयर करूँ। बहुत ही आसान और क्विक रेसिपी है ये। उससे पहले मैं आपको pumpkin के कुछ बेनिफिट्स बताता हूँ। कद्दू यानी pumpkin बहुत ही रिच होता है फाइबर में, जिससे हमें फीलिंग फुलर हमें फील होता है, मतलब हमें टमी फुल फुल फील होता है। एक कप अगर मैंने pumpkin खाया तो मुझे इतना फाइबर मिल जाएगा जितना कि मुझे दो मल्टीग्रेन ब्रेड खाने से मिलता है। Pumpkin जब हम ले रहे हैं तो हमें फुलर तो फील हो रहा है, बट ये कैलोरी में बहुत लो होता है। ये कैलोरी का लो कैलोरी का सुपरस्टार आप इसे कह सकते हो, क्योंकि इसमें मेनली वाटर वाटर है, सारा वाटर कंटेंट है, तो हमारी बॉडी भी hydrated फील करती है और हमारे को जो कैलोरी मिलती है वो भी बहुत कम मिलती है। It means weight loss के लिए बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। जो भी लोग वेट लॉस कर रहे हैं वो pumpkin की स्मूदीज़ बनाइए, ओटमील्स बनाइए, बहुत ही फ़ायदेमंद है। अब हम बात करते हैं इसमें अदर विटामिन्स क्या हैं। Pumpkin के अंदर जो है vitamin A, beta carotene full भरपूर मात्रा में है। beta-carotene हमारी बॉडी में vitamin A में ही जाके कन्वर्ट होता है, जो कि हमारी आईज़ के लिए, हमारे रेटिना के लिए बहुत ही अच्छा है। अगर हम एक कप pumpkin लेते हैं तो आप ये समझिए कि हमें जितनी हमारी vitamin A की रिक्वायरमेंट है उससे हमें डबल जो है मिल जाती है pumpkin से। तो it means हमारी आईज़ के लिए ये बहुत ही हेल्दी हो गया। दूसरा, pumpkin के अंदर विटामिन सी बहुत होता है और विटामिन सी हमारी बॉडी बनाती नहीं है, तो हमें अपनी डाइट से लेना पड़ता है। तो इस अगर हम विटामिन सी को ले रहे हैं, जैसा कि अब आप कोविड नाइन में देख रहे होंगे या सुन रहे होंगे, सब जगह विटामिन सी इम्यूनिटी बूस्ट करता है, तो it means pumpkin एक इम्यूनिटी बूस्टर भी है। तो जब इतने सारे फ़ायदे हैं तो आप इसको अपनी डेली डाइट्स में कहीं ना कहीं किसी रूप में ऐड कीजिए। चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे हम बनाएंगे अपनी pumpkin puree. इसके लिए मैंने 750 ग्राम्स pumpkin लिया है, क्योंकि मैं इसको puree बना के स्टोर कर देता हूँ, मैं इसको कई दिन तक यूज़ कर लेता हूँ। तो आपको जितनी puree बनानी है आप उस हिसाब से क्वांटिटी ले लीजिए। ये मैंने अपने pumpkin को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। अब मैं इसे Cooker में कुक करूँगा, क्योंकि इसमें थोड़ा सा कुक करना इजी रहता है। आपके पास Cooker नहीं है तो आपके पास जो भी पैन है आप उसमें कुक कर लीजिए। अब मैं अपने Cooker में pumpkin को डाल दूंगा और मैं इसके लिए तीन विसल इसको दिलाऊंगा। इतनी देर लगती है, मैं सिर्फ इसे तीन विसल दिलाऊंगा। तीन से पाँच मिनट के अंदर ये कद्दू मेरा गल जाएगा।
ये देखिए, मैंने विसल आ गई है। अब ये गल गया, मैं इसे चम्मच की हेल्प से प्रेस करके देखिए, ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। तो अब मेरा pumpkin पूरा रेडी हो गया, गल गया। अब मैं इसे mixer में डाल लेता हूँ सारे अपने pumpkin को। और जस्ट एक मिनट का मैंने इसको ब्लेंड किया, ये देखिए ये मेरी puree रेडी हो गई है। तो pumpkin puree की रेसिपी रेडी है। आप इसको अपना डेली डाइट में ऐड ऑन कीजिए और मुझे बताइए आपको कितना बेनिफिट हुआ मेरी इस रेसिपी से। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you guys.